हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आर के मीणा आपके अपने YouTube channel RKM tech info पर आप सभी साथियों का तहे दिल से हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, suchna sahayak भर्ती परीक्षा का रिजल्ट कब तक जारी होगा, ये सभी अभ्यर्थियों को इंतजार है। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा 21 जनवरी 2024 को suchna sahayak भर्ती परीक्षा करवाई गई थी, लेकिन एक महीना हो गया है, अभी तक suchna sahayak भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी नहीं हुआ। दोस्तों, कई अभ्यर्थियों द्वारा पूछा जा रहा था कि suchna sahayak भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी होने के बाद टाइप करें या अभी से टाइप शुरुआत कर दे। साथियों, इस वीडियो में आपको बताएंगे suchna sahayak परीक्षा का रिजल्ट कब तक जारी होगा, टाइपिंग अभी करें या रिजल्ट के बाद, कितने कट ऑफ वाले अभ्यर्थियों को टाइप टेस्ट के लिए शामिल किया जा सकता है। इन सब सवालों का जवाब आपको इसी वीडियो में मिलेगा, इसलिए आप वीडियो को अंत तक देखें। और जो अभ्यर्थी हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं वे YouTube channel RKM tech info को सब्सक्राइब कर ले। आपको समस्त भर्ती परीक्षाओं की जानकारी इस पर आपको तुरंत प्रभाव से मिलती रहेगी। साथियों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा suchna sahayak भर्ती परीक्षा 21 जनवरी 2024 को आयोजित करवाई गई थी और इसके बाद इसकी प्रारंभिक उत्तर कुंजी 2 फरवरी को जारी की गई थी, जिसमें दोस्तों आपत्तियां दर्ज करवाने के लिए 7 फरवरी तक का आपको टाइम दिया गया था। ये सब प्रक्रिया पूरी हो चुकी है और राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड किसी भी भर्ती परीक्षा के आयोजन के बाद लगभग 30 से 40 दिन के अंदर उसका परीक्षा परिणाम जारी कर देता है। साथ ही जिस प्रकार जानकारी मिल रही है उसके अनुसार suchna sahayak भर्ती परीक्षा के संबंध में लेटेस्ट अपडेट यह है, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा suchna sahayak परीक्षा का परिणाम फरवरी के अंतिम तक जारी किया जा सकता है, यानी अगले सप्ताह में suchna sahayak भर्ती परीक्षा का रिजल्ट आने की पूरी पूरी उम्मीद है। अतः जो अभ्यर्थी इसका इंतजार कर रहे थे उनका इंतजार बहुत जल्दी खत्म होने वाला है। साथियों, suchna sahayak भर्ती परीक्षा के संबंध में कई अभ्यर्थियों द्वारा पूछा जा रहा था कि टाइपिंग अभी करें या रिजल्ट के बाद। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा suchna sahayak परीक्षा का रिजल्ट अगले सप्ताह या मार्च के प्रथम सप्ताह में 100% आ जाएगा और उसके बाद आपके पास टाइपिंग के लिए यदि 10 मार्च या 15 मार्च तक आचार संहिता लग जाती है तो टाइपिंग आपकी टाइपिंग लोकसभा चुनाव के बाद हो सकती है, क्योंकि दोस्तों रिजल्ट आने के लगभग 20 से 25 दिन का टाइम टाइप टेस्ट के लिए आपको राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों 15 से 20 मार्च तक यदि आचार संहिता लगती है तो फिर ये संभव नहीं होगा और आपकी typing test लोकसभा चुनाव के बाद ही होगी, क्योंकि अधिकतर जो भी पिछले लोकसभा चुनाव हुए हैं वह अप्रैल व मार्च माह में हुए हैं, इसलिए संभावना यही है कि अप्रैल माह में आपके लोकसभा चुनाव होंगे और उसके बाद टाइपिंग होगी।
लेकिन दोस्तों, आप उसका इंतज़ार नहीं करें। यदि आपके संभावित कट ऑफ के लगभग परसेंटेज बन रही है या क्वेश्चन सही हो रहे हैं तो आपको निश्चित रूप से ही टाइपिंग शुरू करनी चाहिए। दोस्तों, जो संभावित कट ऑफ बताई जा रही है उससे दो से तीन परसेंट या परसेंटेज डाउन हो रही है तो उनको भी एक बार टाइपिंग ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों अब तक जो भी कट ऑफ बताई गई है वह संभावित कट ऑफ है। फाइनल कट ऑफ राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा जारी की जाएगी, वही मानी जाएगी। साथियों, suchna sahayak भर्ती परीक्षा 2018 में जो टाइपिंग के लिए कट ऑफ जारी की गई थी और मैंने भी आपको एक संभावित कट ऑफ बताई थी, उस कट ऑफ के आसपास या उससे दो तीन क्वेश्चन नीचे मानकर आप तैयारी करें, क्योंकि दोस्तों संभावित कट ऑफ को आप फाइनल कट ऑफ न माने। ये केवल एक सर्वे के आधार पर आपको कट ऑफ बताई गई है। अतः 2018 की कट ऑफ और जो मैंने संभावित कट ऑफ बताई गई है उसको देख ले, उससे चार पांच क्वेश्चन आपके कम भी हो रहे हैं तो आपको टाइपिंग आज से शुरू करनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों लास्ट समय में करोगे तो उससे कई प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इसलिए आप अभी से नियमित रूप से आपकी टाइपिंग को इम्प्रूव करते रहे और धीरे-धीरे आप सीखते रहें। दोस्तों, नियमित रूप से आप यदि टाइपिंग करते रहेंगे तो आपकी टाइपिंग अच्छी हो जाएगी और आपकी एक्यूरेसी भी अच्छी होगी। आप टाइपिंग की स्पीड बढ़ाने से ज़्यादा सही शब्द लिखने पर ज़्यादा फोकस करें और शुरू में आप टाइप मास्टर का यूज न करें, आप एम एस वर्ड या नोटपैड पर टाइप करें और धीरे-धीरे प्रैक्टिस करने से आप घर बैठे आराम से typing test की तैयारी कर सकते हैं। साथियों, कमेंट करके बताएं आपकी टाइपिंग हिंदी और इंग्लिश में कैसी है, क्या स्पीड आ रही है और कौन-कौन अभ्यर्थी अभी typing test की शुरुआत ही नहीं करें। इसी प्रकार दोस्तों, suchna sahayak भर्ती परीक्षा के संबंध में नवीनतम व ताज़ा अपडेट व रिजल्ट से संबंधित जानकारी आपको तुरंत प्रभाव से हमारे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगी। इसलिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करके रखें, जिससे समस्त भर्ती परीक्षाओं की नवीनतम व ताज़ा अपडेट आपको तुरंत प्रभाव से मिल सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।